हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ difference between scalar and vector quantities. Clear है? तो अब अब टेंथ लेवल जब आप चलते हैं तो scalar और vector क्वांटिटी एक मेन टर्म आ जाती है आपके पास, ठीक है, जिसको हम साइंस में पढ़ते हैं या मैथ में भी करते हैं। तो difference between scalar and vector. तो देखो बच्चे, अगर हम बात करते हैं scalar क्वांटिटी की, तो scalar को हम एज यूजुअल बोलते हैं कि ऐसी क्वांटिटी जिनका ओनली मैग्नीट्यूड है, ठीक है। अब बात है कि मैग्नीट्यूड क्या है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बोल दिया कि आपके पास कोई टर्म दी है दो तीन, ठीक है, कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू है, ठीक है, या कोई कांस्टेंट टर्म है, ठीक है, तो उसको बोलेंगे हम कि उनका that is mag. तो उस क्वांटिटी को बोलते हैं कि जैसे मैंने बोल दिया कि मैं आज दो किलोमीटर चला, तो मैंने जस्ट मैग्नीट्यूड बताया, कोई नंबर बताया, ठीक है। अगर हम वेक्टर्स की बात करते हैं तो उसमें बोलते हैं हम कि उसमें मैग्नीट्यूड भी यूज़ करते हैं प्लस डायरेक्शन। क्लियर है। अब देखो बच्चे, जैसे आपको बोल दिया, आपने देखो एक्स और वाई एक्सिस जेड एक्सिस पढ़ा है नॉर्मली, हम सभी जानते हैं, जब भी ग्राफ के बारे में जानते हैं एक्स एक्सिस है वाई एक्सिस है। अगर आपको बोल दिया कि एक्स इज इक्वल टू वो एक्स एक्सिस में पाँच किलोमीटर चला या पाँच मीटर चला, तो उसमें आपके पास एक स्पेसिफिक डायरेक्शन दे दी है, किस डायरेक्शन में, एक्स एक्सिस में, इसलिए क्वांटिटीज क्या बन गई आपके पास, vector क्वांटिटी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप बैठे हैं तो हमारा वेट जो है, भार जो है, वो कहाँ को लग रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, क्लियर है। तो इसलिए वो vector क्वांटिटी है कि जो वेट है वो vector क्वांटिटी, फोर्स है जो डाउनवर्ड लग रही है आपके पास। तो एक ये नॉर्मल डिफरेंस है जो हम पढ़ते हैं सभी किताबों में, क्लियर है, कि डिफरेंस बिटवीन scalar और vector, कि इसमें scalar में मैग्नीट्यूड है एंड vector में मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन है। लेकिन जो अब मेन डिफरेंस आता है जो जनरली हम कभी डिस्कस नहीं करते हैं, तो देखिए मान लो आपको बोल दिया कि कोई ए से बी गया तीन मीटर, बी से सी गया वो चार मीटर, क्लियर है जी। तो देखो दो टर्म आती है मेरे पास, एक डिस्टेंस है और एक डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। अब डिस्टेंस को हम scalar मानते हैं और डिस्प्लेसमेंट को vector. तो देखो scalar और vector की बात करते हैं, अगर मैं इसकी डिस्टेंस निकालूंगा तो डिस्टेंस कितनी आएगी, three plus four that is seven metre. लेकिन अगर मेरे को इसकी डिस्प्लेसमेंट निकालनी पड़ेगी, डिस्प्लेसमेंट का मतलब है कि शॉर्टेस्ट पाथ, ठीक है, तो ये आया मेरे पास शॉर्टेस्ट पाथ। तो इसके लिए अगर आप देखेंगे तो एक राइट एंगल ट्रायंगल लग रही है और ये यहाँ पे हाइपोटेन्यूज है, तो पाइथागोरस थ्योरम जब आप अप्लाई करेंगे तो कितना आएगा मेरे पास, displacement three square plus four square that is nine plus sixteen twenty five और अंडर रूट ट्वेंटी फाइव आपके पास आएगा फाइव मीटर।
क्लियर है बच्चे? तो यहाँ देखेंगे जब मैंने डिस्टेंस निकाली जो scalar क्वांटिटी है, तो मैंने एक सिंपल मैथमेटिक्स यूज़ किया जो हम थर्ड फोर्थ क्लास स्टैंडर्ड से पढ़ते आ रहे हैं, तो इसलिए इसमें यूज हो रहा है एक सिंपल अलजेब्रा। लेकिन जब मैंने डिस्प्लेसमेंट निकाली तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे एक पाइथागोरस थ्योरम निकाली। अगर इसको बोलते हैं हम तो एक vector अलजेब्रा का पार्ट है, तो इसलिए जो vector क्वांटिटी है वहाँ पे क्या चीज़ यूज हो रही है, vector अलजेब्रा। तो बच्चे ये है जो सेकंड मेन डिफरेंस है आपके पास, क्लियर है, जो बेसिकली scalar और vector क्वांटिटी को डिफरेंशिएट करता है एग्जैक्ट। यहाँ पे हम scalar अलजेब्रा और यहाँ पे vector अलजेब्रा यूज करते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही है, thank you, मिलेंगे जल्दी, ओके।